हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। देखो बोनस वीडियो नहीं आएगा तो ज़्यादा एक्साइटेड बिल्कुल भी मत होना और इस वीडियो को एंजॉय करना, ओके? और हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब तो तुम लोग पेल दो अभी के अभी। और सब्सक्राइब बटन पे चाहे तुम ऑक्टेन ब्लास्ट मारो, एंग्री बुद्धा लोटस मारो, चाहे व्हाइट टाइगर स्पेल या एजो ड्रैगन, कुछ भी मारो, इन यांग ब्लास्ट मारो, लेकिन सब्सक्राइब कर देना। तो अब एपिसोड को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं और मैं आप लोगों को पहले बता देता हूँ पिछला एपिसोड। तो पिछले एपिसोड में हमने क्या देखा था? हाँ, पिछले एपिसोड में हमने देखा था जो यान दूसरे बंदे की भी हॉट लगा देता है और उसे भी मौत के घाट उतार देता है। मतलब जियो यान तो उसे मारता है तो वो बेहोश हो जाता है, लेकिन जियो उसकी ही खोपड़ी उठाकर उसकी ही एल से लंका लगा देता है। देन हमने नेक्स्ट देखा था कि वहां पे एक पावरफुल बीस्ट का रोर आया था, तो जियो यान और जियो उसी डायरेक्शन की तरफ चले गए होते हैं, क्योंकि वो भी पता लगाना चाहते थे कि आखिरकार वहां पे हुआ क्या है। और एज ऑलवेज अपने टर्की को तो हमेशा ही एक्साइटेडमेंट रहता है नई चीजें देखने का, यानी उड़ता तीर लेने का। देन हमने देखा था जब जियान वहां पे पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि वहां पे जो बीस्ट है वो गोल्डन टर्टल है। तभी जियो कहता है इसकी ब्लड ड्रॉप जो कि प्योर हो उसे लेकर तुम अपनी प्रोफाउंड मार्शल आर्ट को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। जिस पे जियान कहता है सच्ची, तो ये पहले क्यों नहीं बताया? तभी जियो कहता है पहले बता के कर भी क्या लेता, तो उस गोल्डन बीस्ट से लड़ सकता था। तो जोयान कहता है हाँ वो बात सही है, ठीक है। देन हमने देखा था जोयान उस गोल्डन बीस्ट के केव के अंदर चला जाता है और उससे पहले जॉन के ऊपर काफी बार अटैक होते हैं, लेकिन जॉन उनसे बच जाता है। और केव के अंदर जाने के बाद जॉन देखता है यहाँ तो पूरा का पूरा एक अलग ही सिटी शहर बसा हुआ है, मतलब बसाया जा सकता है। और इसके बाद जॉन वहां पे छोटे से गोल्डन बीस्ट को देखता है और इसके बाद आसपास एक अजीब फ्लक्चुएशन जॉन को सुनाई देने लगता है, जैसे जॉन हैरान होते हुए कहता है जोयो क्या तुम इसे फील कर सकते हो? क्या ये सुप्रीम सेंट लेवल के वॉरियर का कोई और है? जॉन का प्रेस्टीज पावर स्पेल भी उसे नलीफाई नहीं कर पा रहा था। और ये एपिसोड मैंने वहीं पेंट किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें जो यो की आवाज सुनाई देती है जो कि कहता है मामू यहाँ लगता है कोई एक आंख है, और इस टाइम पे उसकी आवाज भी कांप रही होती है। दूसरा जो यान इसे नोटिस नहीं करता, हालांकि उसने फील किया था अपने सामने एक काफी बड़ी सी आंख को जो कि उन दोनों के बजाय बगल से गुजरी हुई होती है, और उस आंख के सामने वो दोनों लोग चींटी की तरह लग रहे होते हैं। और ये कुछ ऐसा था जैसे कि एक बड़े से स्टार के सामने वो खड़े हुए हों, जिसके सामने वो जरा सा भी विरोध करने में कैपेबल नहीं थे। हालांकि सौभाग्य से वो लोग तुरंत ही अलर्ट हो जाते हैं और जो यो अपने होश में आ जाता है और पसीने से भीग जाता है। वो सोच भी नहीं सकता था कि इस चीज ने उसके दिल में कितना ज्यादा डर पैदा कर दिया था। जिसके बाद जोयो कांपती हुई आवाज में जो यान की तरफ देखते हुए कहता है, और जो यान का दिल तो पहले से ही धड़क रहा होता है क्योंकि उसे तो पता नहीं था कि कैपिटल ऑफ के उसके नीचे भी कुछ छुपा होगा। तभी जोयो कहता मामू कोई आश्चर्य नहीं, डार्क गोल्डन बीस्ट इस चीज से बचना चाहता था, मुझे डर है कि उसे भी इस चीज का पता लग गया होगा। इस टाइम पे जॉन भी गहरी सांस लेता है और अब डर का एहसास उसके पास से भी गायब हो जाता है। हालांकि डर अभी भी उसे लग रहा था, लेकिन बंदा खुद को कंट्रोल करता है। और ये कुछ ऐसी फीलिंग थी जो कि कई सालों से जॉन के दिल में अपेयर नहीं हुई थी। यहाँ तक कि डोमेन लॉर्ड की मैजिकल बॉडी जिससे वो स्टार मून आइलैंड में मिला था, उससे भी जॉन को ऐसा फील नहीं हुआ था।
तभी जॉन कहता है क्या ऐसा हो सकता है कि ये जागने वाला हो। इस टाइम पे जॉन पूरी तरीके से चौंक जाता है और नीचे की जगह को देखता है। उसे लग रहा था कि ये पर्सन काफी ज्यादा खतरनाक और बड़ा होना चाहिए और अगर ये जमीन के बाहर आ गया तो कैपिटल ऑफ कैओस ही डिस्ट्रॉय हो जाएगी और यूनलो एकेडमी भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी और ये सोचना ही काफी ज्यादा खतरनाक था। तभी जोयो कहता मामू मुझे नहीं लगता, मैंने केवल इसे कुछ हद तक ही फील किया है, पूरी क्लैरिटी से इसे फील नहीं किया और शायद ये जागने का स्टार्टिंग स्टेप है, मुझे लगता है कि ये अभी भी सो रहा है। इस टाइम पे जोयो अपने दिल में सदमे को दबा देता है, खुद को शांत होने के लिए मजबूर करता है और जियो यान को दिलासा देते हुए खुद को भी तसल्ली देता है। तभी जियो यान भी कहता है काश ऐसा ही हो। इस टाइम पे वो भी पसीने से तरबतर हो गया होता है, साथ ही उसके दिल में काफी ज्यादा टेंशन भी होती है क्योंकि चाहे कुछ भी हो वो इस बात को पूरा क्लियर तो नहीं मान सकता था। और एक चीज तो वो समझ ही गया था कि कैपिटल ऑफ कैओस के नीचे एक मिस्टीरियस ओरिजिन है जो कि सो रहा है और भले ही वो ओरिजिन अभी सो रहा हो, एक ना एक दिन तो वो जरूर ही जागेगा। और ये एग्जाम्पल था कि अगर वो जागा तो जो डिजास्टर वो लेकर आएगा उसे कोई सोच भी नहीं सकता। तभी जोयो कहता मामू ज्यादा मत सोच, डार्क गोल्डन बीस्ट के पास ज्यादा अटैकिंग पावर नहीं है, इससे पहले कि वो लोग नीचे आए जल्दी से ब्लड एसेंस को इकट्ठा कर और यहाँ से निकल। जियोयो तुरंत एक्शन में आते हुए जोयान को याद दिलाता है और जियान भी एक झटके से खुद को कंट्रोल करता है और इसके बाद लिटिल डार्क गोल्डन बीस्ट को देखता है और बड़े बड़े कदम बढ़ाकर तुरंत ही उसके पास पहुंच जाता है, जिसके बाद जियान हवा में एक ब्लेड की तरह अपने हाथ को साइन करते हुए उसके गले को काट देता है, पूरी तरीके से नहीं मतलब हल्का सा कट। साथ ही जोयान को पूरा कंफर्म नहीं था कि वो इसके पावरफुल स्ट्रॉन्ग अनब्रेकेबल सेल को तोड़ पाएगा, इसीलिए उसने ऐसा किया था। दूसरी तरफ डार्क गोल्डन बीस्ट वो धीरे धीरे चल रहा होता है लेकिन उसका दिमाग धीरा नहीं था और वो तुरंत ही अपने बड़े से सिर को अपने सेल के अंदर खींच लेता है, लेकिन उसकी स्पीड स्लो थी और जोयान की स्पीड फास्ट, और उसके गर्दन के अंदर जाने से पहले जॉन ने उसे कट मार दिया होता है। लेकिन जैसे ही जॉन की उंगलियां उससे टच होती हैं तो अचानक से चटचटाने की आवाज आती है और डार्क गोल्डन बीस्ट को तो कुछ नहीं होता, लेकिन जोयान की एक दो उंगलियां चटक गई होती हैं, आई मीन टूट गई होती हैं। ये देखकर जॉन तुरंत ही अपने हाथ को पीछे खींचते हुए कहता है ये तो काफी ज्यादा मोटा है और काफी सरप्राइज होता है। जिसके बाद जॉन और ज्यादा संकोच करने की कोशिश नहीं करता और उसकी ओरिजिन को इसके हाथ में इकट्ठा हो जाती है, जिसके बाद वो एक तेज ब्लेड की तरह डार्क गोल्डन बीस्ट की गर्दन पे चोट मारता है और मेटल के टकराने जैसी आवाज आती है और ओरिजिन को इसे बना हुआ वो ब्लेड टुकड़ों में टूट जाता है। दूसरी तरफ डार्क गोल्डन बीस्ट वो केवल अपने सिर को हिलाता है और उसके आसपास बॉडी में कोई भी चोट के लक्षण नहीं थे। ये देखकर तो जान खुद को ही काफी बार डांटता है और कहता है ये कितना ज्यादा कठिन है, यहाँ तक कि मोनार्क कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर की ओरिजिन कोई भी इसे नहीं तोड़ सकती, भला यहाँ इस पे इसका इफेक्ट कैसे नहीं हो सकता। तभी जियो कहता है अरे मामू कहाँ तू बेवकूफी में फंसा हुआ है, एम्परर फ्लेम का यूज कर और जल्दी कर। वो महसूस करता था कि लोग यहाँ की तरफ भाग रहे हैं और वो नहीं जानता था कि इन लोगों के बाद डार्क गोल्डन बीस्ट किस तरीके से नाराज हो जाएगा। साथ ही उसे यह भी नहीं पता था किसकी मम्मा यानी बड़ी वाली डार्क गोल्डन बीस्ट वो अपने एरिया को क्यों छोड़ के भाग गई है, वो भी अपने बच्चे को भी। तभी जोयान के हाथ में फोर कलर्ड है एम्परर फ्लेम धधकने लगती है और जॉन अपने दांतों को कसकर पकड़ लेता है। इन यांग ओरिजन कोई उसकी बॉडी में पागलपन तरीके से बढ़ने लगती है। उसकी हथेली से ब्लैक और व्हाइट ब्लेड क्रिएट होते हैं, जिनके अंदर की पावर काफी ज्यादा खतरनाक लग रही होती है। और इस टाइम पे इस टाइम का ये अटैक जॉन का सबसे स्ट्रॉन्ग अटैक माना जा सकता था, जो अब तक जॉन ने डार्क गोल्डन बीस्ट के ऊपर किया था। और अगर जॉन का ये अटैक अब भी डार्क गोल्डन बीस्ट के बचाव को क्रॉस नहीं कर पाता तो फिर जॉन केवल फोर स्पिरिट एम्परर टेक्निक का ही यूज कर सकता था। जिसके बाद black and white light blade नीचे की तरफ गिरते हैं और स्पेस की लहरों को चीरते हुए वो डार्क गोल्डन बीस्ट के गर्दन से जाकर टकराते हैं। और अचानक ही एक पावरफुल दहाड़ निकलती है और अगले ही पल डार्क गोल्डन बीस्ट के गले में एक खूनी घाव बन जाता है, जो एक हाथ जितना मोटा था। हालांकि ये अटैक काफी बड़ा था, लेकिन डार्क गोल्डन बीस्ट के गर्दन की साइज को देखते हुए यह तो उसकी खरोंच से भी छोटा था। हालांकि जैसे ही वो black and white light dark blade dark golden beast के गले के अंदर घुसता है तो तुरंत उसके घाव में ब्लड आने लगता है और उस ब्लड के अंदर ऐसी पावर होती है जो कि एक हजार जिन भारी होती है, जिससे तो जॉन का हाथ भी कांपने लगता है और उसका ब्लेड तुरंत ही गायब हो जाता है। और उसके बाद गले से गोल्डन ब्लड की एक ड्रॉप निकलती है जिसके अंदर की पावर काफी ज्यादा थी, जिससे स्पेस भी फ्लक्चुएट हो रहा होता है। जिसके बाद जॉन कहता है डार्क गोल्डन बीस्ट का ब्लड एसेंस। और जिस टाइम पे ये ब्लड दिखाई देता है ये उन लोगों की आंखों में भी आ जाता है जो अभी अभी उतरे थे और सभी काफी ज्यादा सरप्राइजिंग होते हुए एक साथ चिल्लाते हैं। उन्हें पता था कि ब्लड की ये ड्रॉप कितनी ज्यादा कीमती है, यहाँ तक कि इसका उपयोग करके वो हाई लेवल के हेवनली वेपन भी बना सकते थे और इसका यूज कल्टीवेशन के लिए भी किया जा सकता था। यहाँ तक कि मोनार्क कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर भी इससे अट्रैक्ट होंगे। तभी जॉन कहता है तुम सब यहाँ से दफा हो जाओ। और इसके बाद एक कोल्ड स्माइल के साथ जॉन उन्हें इग्नोर कर देता है और जॉन की ओरिजिन कुई से बना हुआ एक बड़ा सा हाथ उस ब्लड ड्रॉप को पकड़ लेता है और जॉन की बॉडी से निकलने वाली ओरिजिन कुई काफी सारे एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर को पीछे धकेल देती है। तभी ज्यादातर लोग नीचे की तरफ ध्यान देते हुए कहते हैं मैं विश्वास नहीं कर सकता कि ये वास्तव में नीचे का सीन है, और वो भी इस जगह को देखकर काफी सीरियस हो जाते हैं। जिसके बाद उनकी नजर डार्क गोल्डन बीस्ट पे पड़ती है जो पहले ही अपने सेल के अंदर जा चुका होता है और अगर वो भी ब्लड एसेंस को प्राप्त करना चाहते तो वो केवल उस टर्टल के सेल को ही डिस्ट्रॉय कर सकते थे। तभी एक काले कपड़े वाला आदमी कहता है लिटिल ब्रदर, इस ब्लड ड्रॉप को जो भी देखेगा उसका हिस्सा होगा। डार्क गोल्डन बीस्ट की इस ब्लड एसेंस की कीमत कम से कम एक अरब मोनार्क क्रिस्टल या की उससे ज्यादा ही होगी, तो हम दोनों इसे इक्वली डिवाइड करेंगे, आपको क्या लगता है? और बेशक मैं ऑक्शन हाउस का मैनेजर हूँ। और इसके बाद काले कपड़े पहने वो आदमी एक कदम आगे बढ़ाकर जोयान की तरफ देखता है और उसकी नजर जोयान पे नहीं बल्कि जॉन के हाथ के ब्लड एसेंस पर होती है। और उस आदमी के पीछे उसके काफी सारे पावरफुल सबऑर्डिनेट भी थे और कुछ और भी लोग होते हैं जो कि काफी पावरफुल ग्रुप को लीड कर रहे होते हैं, लेकिन ये ब्लैक पर्सन बाकियों की नजरों को पूरी तरीके से इग्नोर कर देता है। तभी जोयान भी कहता है मैंने कहा दफा हो जाओ। और इस टाइम पे जॉन के वर्ड काफी कोल्ड होते हैं। तभी वो ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए एल्डर हंसते हुए कहता है आप नहीं जानते कि आपके लिए क्या अच्छा है, लेकिन तभी अचानक एक हैरान कर देने वाली आवाज आती है, जो यान तुम यहाँ क्यों हो? और ये सुनकर जॉन पीछे देखता है तो एक जानी पहचानी हस्ती दिखाई देती है और उस चेहरे को देखकर जो यान देखता है कि ये जाना पहचाना पर्सन है जिसका नाम यूएन टोंग टियान है, जिसे जॉन ने तब देखा था जब वो सिनफुल ब्लड क्लिफ में ट्रेजर को खोजने के लिए गया था। इसलिए जॉन कहता है, बॉस युआन। और जब जियोयान युआन टोंगटियान को देखता है तो उसकी भौहें उठ जाती है। हालांकि उसके दिल में इसका काफी अच्छा इफेक्ट नहीं था और पहली बार जब उससे मिला था तब से अलग होने के बाद ये सेकंड बार था जब जियान उससे मिल रहा था। जिसके बाद जियान कोल्डली स्माइल करते हुए कहता है, क्या आप भी डार्क गोल्डन बीस्ट के ब्लड एसेंस को चाहते हैं? जॉन को अच्छी तरीके से याद था कि ये old man sinful blood cliff के एबिस से बाहर आने के बाद उसे लगभग मारना चाहता था। तभी युवान हंसते हुए कहता है, नहीं, मैं ऐसी हिम्मत नहीं कर सकता, मैं तो ऐसे सोच भी नहीं सकता, और अपने हाथ हिला देता है। हालांकि उसे नहीं पता था कि अब जोयान कितना ज्यादा मजबूत है, लेकिन इस थॉट के लिए कि वो डार्क गोल्डन बीस्ट के ब्लड एसेंस को प्राप्त कर सकता था, यह पहले ही चौंकाने के लिए काफी था। और भले ही उसके मन में अगर कोई स्ट्रेटजी हो भी तो भी कम से कम उसे अपने चेहरे पर दिखाने की हिम्मत तो नहीं करेगा। जिसके बाद जोयान युआन टोंगटियान को इग्नोर करते हुए कहता है, तुम लोगों के बारे में क्या है? साथ ही जॉन को युआन टोंगटियान से बिल्कुल भी डर नहीं था, क्योंकि पहले वो केवल मोनार्च एम्परर लेवल पर था, तब भी वो उससे नहीं डरता था। अब तो जॉन की पावर पहले ही काफी हाई लेवल पर पहुंच चुकी थी, तो इससे डरने का तो सवाल ही नहीं उठता था। जिसके बाद जॉन ग्रुप की तरफ देखता है और उसके इंप्रेशन शांत होते हैं। साथ ही जॉन ने फील किया था कि यहाँ पे काफी सारे लोग हैं, लेकिन इनके पास वो प्रेशर नहीं था जो कि मोनार्कल डिवीजन लेवल के वर्क को सप्रेस कर सके। तभी ब्लैक कलर के कपड़े पहने वो, वो पर्सन तुरंत ही कहता है, डार्क गोल्डन बीस्ट का ब्लड एसेंस काफी ज्यादा रेयर है, यहाँ तक कि होली बीस्ट से भी रेयर। तो अगर आप इस जगह से जिंदा जाना चाहते हैं तो उसे मुझे दे दें। साथ ही उस ओल्ड मैन ने युआन टोंगटियान को भी पहचान लिया था और जब वो उसे पीछे हटते हुए देखता है तो उसे जॉन की ताकत की कुछ समझ तो हो जाती है। हालांकि वो पीछे हटना तो चाहता था, लेकिन अरबों मोनार्क क्रिस्टल के खजाने की जो बात थी और लालच तो एक बला है और यही एक कला है जो लोगों को मरवा देती है, इसलिए वो धमकी भरे बर्ड जो यान को कहता है। और जैसे ही उसके मुंह से ये बर्ड निकले थे, काफी सारे लोग सतर्क हो गए होते हैं और जो यान की तरफ देखते हैं। उन्हें पता था कि होली बीस्ट और ब्लड एसेंस से ज्यादा कीमती कुछ भी नहीं है। तभी जान कहता है अच्छा, और स्माइल करता है, उसकी आंखें कोल्ड हो जाती हैं और इसके बाद वो आगे बढ़ता है तो ब्लैक कलर के वो लड़के और एल्डर काफी ज्यादा खतरनाक तरीके से जॉन को देखते हैं। साथ ही यहाँ पे जो कोई भी नीचे आया था, इनमें से कोई भी बेवकूफ नहीं था। इनमें से ज्यादातर लोग जॉन की स्ट्रेंथ के बारे में जानते थे, इसलिए कोई भी जो यान के खिलाफ खड़े होने की हिम्मत नहीं कर रहा होता और सब पीछे हट रहे होते हैं। तभी ये देखकर कि ये भद्दे फेस इंप्रेशन वाला ओल्ड मैन जॉन पर अटैक करने वाला है, युआन टोंगटियान कहते हैं, सेक्ट मास्टर जिन, मैं आपको सलाह देता हूं कि आप मौत की तलाश ना करें, वरना आप यहाँ पे केवल मारे जाएंगे। और अपनी बात को एंड करने के बाद वो चुपचाप पीछे हट जाते हैं और भीड़ भी पीछे हट जाती है। तभी जॉन कहता है, वैसे मैं आप सभी को सलाह दूंगा कि आगे क्या होने वाला उसके बारे में सोचो मत, वरना आप में से किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आप कैसे मरे। और भीड़ को पीछे हटते हुए देखकर जॉन थोड़ा ही रुकता है और कोल्ड वॉइस में कहता है, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर यहाँ पे फाइट हुई तो काफी ज्यादा धमाके होंगे और हो सकता है कि अगर वो क्रीचर एक बार फिर से जाग गया तो वो कितने लोगों को मारेगा और कैसे मारेगा किसी को भी उम्मीद भी नहीं होगी। हालांकि यहाँ पे हर किसी के छिपे हुए मकसद थे और वो जॉन पर अटैक नहीं करना चाहते थे, लेकिन डार्क गोल्डन बीस्ट के आसपास अनगिनत सिल्वर मून एसेंस ने सभी की आंखें लाल कर दी होती हैं, इसलिए जॉन की बात कोई भी नहीं सुनता। और इससे पहले कि जॉन अपनी बात को कंप्लीट कर पाता, बहुत देर हो चुकी होती है और कोई भेड़ियों की तरह चिल्लाते हुए पागलपन तरीके से डार्क गोल्डन बीस्ट की तरफ दौड़ने लगता है। और जब एक बंदा अटैक कर देता है तो बाकी लोग भी खुद को रोक नहीं पाते और तुरंत ही पावरफुल औरी के साथ आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। तभी जान कहता है यह केवल पागलों का एक झुंड है। और इसके बाद ये देखकर कि किसी ने अटैक नहीं किया, जोयान खुश होता है और एक छलांग के साथ जमीन की तरफ उड़ जाता है। साथ ही वो इस जगह के अजीब एटमॉस्फेयर को फील कर सकता था, इसलिए वो यहाँ पे और नहीं रुकना चाहता था। साथ ही जहाँ तक इस जगह की बात थी, अंडरग्राउंड जगह की, तो वो अकेडमी में लौटने के बाद कुछ एल्डर से इसके बारे में पूछ सकता था। और अगर एकेडमी के एल्डरों को भी इसके बारे में पता नहीं होता तो फिर ये एक जगह ऐसी बन जाती जहाँ पे अनगिनत पावरफुल पावर हाउसेस एक दूसरे से लड़ते इस जगह के बारे में जानने के लिए और देखने के लिए। हालांकि जॉन आगे जाने ही वाला था कि तभी एक आवाज आती है, ब्रदर चोयान एक मिनट रुको। और जॉन जैसे ही मुड़कर देखता है तो ये युआन टोंग टियान होता है। तभी जॉन स्माइल करते हुए कहता है, क्या आप सिल्वर मून एसेंस को नहीं चाहते? आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? जिसके बाद जॉन कहता है, क्या आप अभी भी डार्क गोल्डन बीस्ट के ब्लड एसेंस को प्राप्त करना चाहते हैं? तभी युआन टोंगटियान कहता है, ब्रदर जियो यान आप मजाक कर रहे होंगे, मुझ में ऐसा करने की हिम्मत नहीं है, लेकिन अगर लिटिल ब्रदर आगे बढ़ना चाहते हैं तो मेरी हेवन स्पेस ट्रेडिंग कंपनी आपको संतोषजनक कीमत जरूर देगी। इस टाइम पे युआन टोंगटियान अपने बिजनेस के चर्चे चारों तरफ फैलाने के लिए रेडी हो जाता है और स्माइल करते हुए जियान से कहता है। तभी जियान कहता है, बकवास मत करो, तुम्हें क्या चाहिए मुझे वो बताओ। क्योंकि जियान ने अब गोल्डन बीस्ट के ब्लड एसेंस को प्राप्त कर लिया था तो वो युआन टोंगटियान के साथ ज़्यादा बातचीत करने में इंटरेस्टेड नहीं था। तभी वो कहता है, मैंने सुना है कि एक बार सिनफुल ब्लड क्लिप में एक dragon beard azure spirit ginseng आपने प्राप्त किया था। मेरा बेटा एम्परर कल्टीवेशन में ब्रेक थ्रू करने वाला है। हालांकि इसकी बहुत संभावना है कि वो सक्सेसफुल होगा, लेकिन मैं सेफ्टी के तौर पर और कंफर्म होना चाहता हूँ, इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ आपसे dragon beard azure spirit ginseng का एक टुकड़ा मांगने के लिए। और इस टाइम पे वो स्माइल करते हुए काफ़ी सीरियस होता है। तभी जॉन कहता, अगर तुम मुझे इसके बारे में नहीं बताते तो हो सकता है मैं इसके बारे में भूल जाता। और इतना कहने के बाद जॉन अपने हाथ को मोड़ता और एक ब्लैक आयरन का बॉक्स निकलता है, जिससे कुछ स्पिरिचुअल लाइट भी निकल रही होती है। और इसी के अंदर सिनफुल ब्लड क्लिप के नीचे का dragon beard azure spirit ginseng था, जो जॉन ने बान लाओ सेन से छीन लिया था। जॉन ने स्टार्टिंग में से यूनर और कालिन के लिए रखने के लिए सोचा था, जिसके बाद वो मिंगयांग डिवाइन डोमेन में गया। रास्ते में वो काफी सारे ताकतवर लोगों से मिला, चोंगमिंग हॉल में भी गया, लेकिन जॉन को ड्रैगन एजोर बियर्ड जिनसेन के बारे में बिल्कुल भूल गया था, उसे तो इसके बारे में याद तक नहीं था। और अगर युआन टोंगटियान इसके बारे में नहीं बताता तो जियान इसके बारे में पूरी तरीके से भूल जाता। जिसके बाद जियान कहता है, इसके बदले में तुम मुझे क्या देना चाहते हो? स्टार्टिंग में तो जियान dragon beard azure spirit ginseng का यूज लोगों का दिल जीतने के लिए करना चाहता था, लेकिन जॉन जिस भी पर्सन से मिला था वो पहले से काफी ज्यादा पावरफुल था और किसी के लिए इसको खुद आकर मांगना काफी ज्यादा मुश्किल था। लेकिन इस टाइम पे जॉन इस मौके को नहीं गंवाना चाहता था। और इसके अलावा बाद वाला पर्सन एक बड़ी ट्रेडिंग कंपनी का बॉस था। तभी युआन टोंगटियान कहता है, मेरे बेटे को एम्परर कल्टीवेशन में ब्रेक थ्रू करना है और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ये बहुत अच्छा होगा कि आप इसे मुझे दे दें। साथ ही फ्यूचर में जब आप हेवन ट्रेडिंग कंपनी में आएंगे तो आपको आधा पैसा दिया जाएगा और हर कीमत पे छूट दी जाएगी। इसके बारे में क्या ख्याल है? इस टाइम पे युआन टोंगटियान ने जो यान के लिए हर एक चीज की कीमत लगभग आधी कर दी थी। साथ ही उसे पता था कि कैपिटल ऑफ कैओस के अंदर एक और एम्परर कल्टीवेशन होने का मतलब था कि उसकी पावर में बढ़ जाना, और ये पावर में बढ़ोतरी उसके मोनार्क क्रिस्टल से काफ़ी ज़्यादा थी। तभी यान कहता है ज़्यादा कुछ नहीं, जो यान के लिए मौजूदा ताकत के साथ अब पैसा कोई भी मायने नहीं रखता था, क्योंकि अगर उसके पास वास्तव में अगर मोनार्क क्रिस्टल और पैसों की कमी होती तो वो किसी भी ग्रुप के ऊपर अटैक करके उन्हें आसानी से प्राप्त कर सकता था।
तभी यान टोंगटियांग के चेहरे पर एक कॉन्फिडेंट स्माइल आ जाती है और वो अजीब तरीके से स्माइल करते हुए कहता है, ये मेरी गलती थी, आप अपनी स्किल के साथ भला मोनार्क क्रिस्टल को कैसे नहीं पा सकते। और इसके बाद वो कुछ देर तक सोचता है और अचानक ही उसकी आवाज़ धीमी हो जाती है और वो कहता है, जिसके बाद वो धीमी आवाज़ में कहता है, अगर लिटिल ब्रदर को कोई आपत्ति नहीं है तो क्या आप हेवन ट्रेडिंग कंपनी में आ सकते हैं? कुछ दिन पहले किसी ने एक आइटम भेजा है, हालांकि मैं ये नहीं बता सकता कि ये किस तरीके का फाउंडेशन से है, लेकिन लिटिल ब्रदर की नज़र के अकॉर्डिंग शायद तुम उसे जान सको कि वो क्या है। और इसके अलावा वो चीज़ निश्चित तौर पर कोई ना कोई ट्रेजर होनी चाहिए और उसके इंग्रेडिएंट और मेटल को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि वो एक हेवनली वेपन का टुकड़ा होना चाहिए। हालांकि ये एक हेवनली वेपन के कंपैरिजन में काफी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए ये एशियन टाइम से जुड़ा हुआ कुछ हो सकता है। तो मैं उसका use dragon beard azure spirit ginseng के बदले करूंगा, आपको क्या लगता है? और युआन टोंगटियान के चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है। तभी जान कहता है, ये बात आपने उसे कहाँ से पाया? इस टाइम पे तो जान का दिमाग भी हिल गया होता है और वो तुरंत ही क्यूरियस होते हुए पूछता है। तभी वो कहता है, स्टार साबरिंग माउंटेन रेंज, साथ ही जिसने मुझे ये भेजा वो एक एक्सपर्ट है। और इसके बदले उसने एक अरब मोनार्क क्रिस्टल के लिए कहा था। हालांकि मुझे ये नहीं पता था कि यह कैसे काम करता है और भले ही वो एक हेवनली वेपन का टुकड़ा ही क्यों ना हो, वो इतना लंबा रहा, इसलिए मैं इस बात से एग्री नहीं था। साथ ही इसके लिए मैं सहमत नहीं था। इसके अलावा dragon beard azure spirit ginseng की एक कीमत है जो कि काफी कीमती भी है और दोनों की कीमत होनी चाहिए। मैं सरप्राइज हूँ कि क्या वे इक्वल प्राइस पर होंगे। वो कुल मिला के यह कहना चाहता था कि मुझे नहीं पता ड्रैगन एजोर स्पिरिट जिनसेन की कीमत के बराबर वो टुकड़ा होगा या नहीं, लेकिन मैं उसके बदले इसे एक्सचेंज करना चाहता हूँ। लेकिन अपना राइटर बहुत लंबा चौड़ा लिख रहा है। इस टाइम पे उसके चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल होती है और वो जियान को देख रहा होता है। तभी जियान कहता है, एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर की बैटल पावर के बारे में तुम क्या सोचते हो? जिसके बाद जियान हंसते हुए कहता है, अगर मैं अपना मुंह खोलूं और बंद करूं तो भी मेरे पास काफी मोनार्क क्रिस्टल अपेयर हो जाएंगे। हालांकि वो बिजनेसमैन बंदा था, इसलिए जॉन उसकी बातों को ज्यादा दिल में नहीं लेता। और जहां तक हेवनली वेपन के टुकड़े की बात थी, जॉन को ऐसा लग रहा था कि वो उससे फैमिलियर होना चाहिए, इसलिए जो यान इसके बारे में थोड़ा सा सोचने लगता है। तभी ये सुनकर यान टोंगटियान स्माइल करते हुए कहता है, अगर मेरा बेटा वास्तव में एम्परर कल्टीवेशन लेवल पर पहुंच सकता है तो मुझे कोई समस्या नहीं होगी उसे आपको देने में। और वो काफी ज्यादा खुश होता है। साथ ही अपना ठरकी तो एल्केमिस्ट भी था, तो वो अगर पूरी हेल्प करता तो वास्तव में उसके बेटे युआन लियांग को एम्परर कल्टीवेशन तक पहुंचने में कोई भी परेशानी नहीं होने वाली थी। तभी जान कहता है, चलो चलते हैं और उस हेवनली वेपन के टुकड़े पर नजर डालते हैं। और उसके बाद उस मेटल के बॉक्स को जो यान हटा देता है और एक्साइटेड होकर उसके साथ चलने लगता है। जान जानना चाहता था कि क्या ये टुकड़ा स्टार स्काई टैबलेट का टुकड़ा हो सकता है। तभी यान टोंगटियान कहता है, धन्यवाद ब्रदर, और वो तुरंत एक्साइटेड होकर अपना सिर हिला देता है। जिसके बाद जॉन आसपास की जगह को देखने के बाद तुरंत युआन टोंगटियान के साथ पीछे पीछे चल पड़ता है। जॉन को पता था कि नीचे लड़ने वाले लोग लाइफ डेथ का बैटल लड़ेंगे और आखिरी में बाहर आने वाले लोग उनके पास सिल्वर मून एसेंस होगा, जो कि कैपिटल ऑफ कैओस में काफी बड़े डिजास्टर को ला सकता है। क्योंकि एक हेवनली वेपन को रिफाइन करते टाइम उसे स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए केवल नाखून के आकार के सिल्वर मून एसेंस की जरूरत होती थी, जबकि अंदर तो काफी बड़ी क्वांटिटी में सिल्वर मून एसेंस था तो ये तो निश्चित तौर पर ही कैपिटल ऑफ कैओस को डिजास्टर में ले जाने वाला था और पूरे स्टार डोमेन को हिलाकर रख देने वाला था। साथ ही युआन टोंगटियान भी ये जानता था कि सिल्वर मून एसेंस दिखाई दिया है और हेवन स्पेस ट्रेडिंग कंपनी के इफेक्ट के कारण उन्हें ऑक्शन हाउस में ये आइटम काफी दिखाई देंगे, तो इस टाइम पे उनके पास मोटी कमाई करने के काफी सारे मौके होंगे, तो उन्हें मौत के लिए लड़ने की क्या जरूरत थी। युआन टोंगटियान के गाइडेंस में सिल्वर मून माउंटेन को छोड़ने के बाद वे दोनों सीधे ही कैपिटल ऑफ कैओस के सेंटर की तरफ चल पड़ते हैं। साथ ही कैपिटल ऑफ कैओस जो कि लोगों की हड्डियों को उगले बिना ही उन्हें खा सकती थी, इस टाइम पे काफी ज्यादा हलचल भरी होती है। साथ ही हेवन स्पेस ट्रेडिंग कंपनी की पावर को भी वीक करके नहीं समझा जा सकता था। साथ ही युआन टोंगटियान के फादर उन एक्सपर्टों में से एक थे जो हेवन में एक हाई पोजीशन पर थे। हालांकि हेवन सरमाउंटिंग एल्डर वो दुनिया के मामलों की ज्यादा फिक्र नहीं कर रहे थे और गुमनामी में अपनी लाइफ को जी रहे होते हैं, लेकिन उनका इफेक्ट भी अभी भी कैपिटल ऑफ कैओस में मौजूद था। साथ ही ओल्ड मैन युआन के साथ उनके सपोर्टर के तौर पर हेवन स्काई ट्रेडिंग कंपनी कई सालों से कैपिटल ऑफ कैओस में खड़ी थी। साथ ही इसने कई छोटी बड़ी परेशानियां, अप्स डाउन और काफी डिजास्टर भी देखे थे, लेकिन वास्तव में उन्होंने कभी भी इस कंपनी को नुकसान नहीं पहुंचाया था। साथ ही युआन टोंगटियान के बारे से जोयान को भी काफी सारी चीजें पता चली थी और इतने लंबे टाइम तक स्टार डोमेन से बाहर रहने के कारण जॉन को काफी सारे लोगों के बारे में पता चला था और जॉन को ये भी पता था कि यहाँ पे काफी सारे सीक्रेट भी हैं जो कि युआन टोंगटियान वास्तव में जानते होंगे। साथ ही जॉन को किसी भी पावरफुल पर्सन के विनाश और उत्थान के बारे में सुनने की कोई भी दिलचस्पी नहीं होती। उसका ज्यादातर ध्यान युनलो एकेडमी पर था और जिस चीज से जॉन सबसे ज्यादा सेटिस्फाइड था वो ये था कि युनलो एकेडमी के रियल अमीन वैली में दो लोग अचानक से ऊपर आए थे। उनकी ताकत पहले ही युनलुओ रैंकिंग के पीक थ्री पे थी और वे मुयू से वीक बिल्कुल भी नहीं थे जो पहले स्थान पर थी। और इनमें से दो लोग ऑब्वियसली यूनर और काइलिन थे और उनमें से दो यूनर और काइलिन केवल एक साल के अंदर ही मुयू के लेवल के बराबर पहुंच चुके होते हैं। और ये तो जॉन की सोच के भी पार का कल्टीवेशन मेथड स्पीड थी और ये सोचकर तो जॉन भी थोड़ा सा हैरान हो जाता है। जॉन को पता था कि वो थोड़ा सा स्वार्थी हो गया है, क्योंकि अगर ये दोनों ही टैलेंटेड लड़कियां बाहर आकर कल्टीवेशन करती तो काफी सारे आकस्मिक मुठभेड़ों के साथ और काफी सारे रिसोर्सेज के साथ एकेडमी के कंपैरिजन में बाहर उनकी पावर और भी ज्यादा स्पीड से बढ़ती। लेकिन अगर वो दोनों लोग बाहर गई तो वास्तव में जो यान चैन से नहीं रह सकता था। जिसके बाद जो यो कहता है, मामू अगर वो वास्तव में स्टार स्काई टैबलेट का टुकड़ा हुआ तो ये तो बहुत बड़ा प्रॉफिट होगा। और वो थोड़ा सा सरप्राइज भी होता है। साथ ही उसे पता था कि जोयान के हाथ में पहले से ही स्टार स्काई टैबलेट के कई टुकड़े थे और अगर वो इसे और प्राप्त कर सकता है तो स्टार रियलम की डिवाइन ऑब्जेक्ट को पूरा करने के एक कदम और करीब होगा। तभी जॉन कहता है, मैं भी यही उम्मीद करता हूँ, लेकिन आखिरकार वो एक होली ऑब्जेक्ट है। यहाँ तक कि अगर अंत में मैं उन सभी पार्ट को इकट्ठा कर भी लेता हूँ तो भी उन्हें वापस से ठीक कैसे किया जाएगा, इसमें भी एक समस्या है। और मैं इस चीज़ के बारे में वास्तव में हेवन से भी नहीं पूछ सकता। और ऐसा कहते हुए जॉन थोड़ा सा उदास हो जाता है क्योंकि स्टार स्काई टैबलेट और मून हेवनली पेन को स्टार मून के नाम से जाना जाता था।
जो स्टार डोमेन की डिवाइन ऑब्जेक्ट थी। और जब स्टार स्काई टैबलेट अलग हो गया और मून हेवनली पेन हेवन को प्रोटेक्ट कर रहा था तो क्या वो एक दोनों को अट्रैक्ट कर सकते थे? और अगर मून हेवनली पेन को इसके बारे में पता चल जाता तो क्या उसे ये सभी पार्ट उन्हें सौंपने पड़ते? और अगर वो ऐसा नहीं करता तो वो हेवन के लिए तो मैच नहीं हो सकता था। और अगर वो ऐसा करता तो वो इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकता, क्योंकि उसने इतने सालों तक इन पार्ट को इकट्ठा करने के लिए मेहनत की थी और वो किसी और के लिए गिफ्ट हो जाएगा। और ये बात धीरे धीरे जॉन के लिए बोझ बनती जा रही होती है। तभी जो कहता है, मामू, चूंकि एक डिवाइन ऑब्जेक्ट बन सकता है तो ये निश्चित तौर पर एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज होगी। और आप किसी डिवाइन होली ऑब्जेक्ट के रिफोर्जिंग की उम्मीद किससे करते हैं? इस तरीके की चीज केवल एक पर्सन के जैसी होती है जिसे ठीक होने के लिए कल्टीवेशन करने की जरूरत होती है। तभी जॉन भी स्माइल करते हुए कहता है चलो ठीक है, चल के देखते हैं वो क्या है और क्या पता वो स्टार स्काई टैबलेट का टुकड़ा है या नहीं। और क्या होगा अगर वो कुछ और होगा तो क्या ये खुशी का चांस होगा या उदास होने का। इस टाइम पे जॉन फूट फूट करता है, वो इस चीज को लेकर काफी ज्यादा टेंशन में था। हालांकि युआन टोंगटियान के गाइडेंस में वो दोनों लोग जल्दी hand heaven space trading company के मेन हॉल में पहुंच जाते हैं। साथ ही युआन टोंगटियान उसे भी इस चीज के बारे में अच्छे से पता नहीं था और वो अपने फादर से इसके बारे में पूछने के लिए और गाइडेंस पाने के लिए जाना चाहता था। लेकिन इस बार वास्तव में dragon beard azure spirit ginseng के साथ एक्सचेंज करना उसे ये अभी सही लग रहा होता है। टोंगटियान की ट्रेडिंग कंपनी का मेन हॉल काफी ज्यादा आइकॉनिक और शानदार होता है। एंट्रेंस गेट पे दर्जनों लोग खड़े हुए होते हैं जो कि आना जाना कंटिन्यू रखे हुए होते हैं और ये लोग अपने अपने बिजनेस के सिलसिले में आ जा रहे होते हैं। साथ ही युआन टोंगटियान एक स्पेशल रास्ते से अंदर जाता है और अंधेरे रास्ते से गुजरते हुए इधर उधर जो यान काफी सरप्राइज हो जाता है। एक बड़ी व्यापारिक कंपनी जो कि दसियों हजारों लोगों को एक साथ इकट्ठा कर सकती थी, उसे देखकर तो यान सरप्राइज था ही, लेकिन आसपास देखने पर जॉन को काफी सारे स्प्रेड वेपन दिखाई देते हैं। क्रिस्टल कोर हर जगह बिखरे हुए होते हैं, सुरक्षा की कड़ी निगरानी थी और अनगिनत सुंदर नौकरानियां मेहमानों को गाइड कर रही होती हैं। अब पता चला इतनी भीड़ कहीं थी, इतनी अच्छी अच्छी चीजें जो हैं। साथ ही फ्लोर जितना ज्यादा ऊंचा होता जा रहा था, चीजों की कीमत भी उतनी ज्यादा हाई होती जा रही होती है। और यहाँ पे तो हेवनली बीस्ट की डेड बॉडीज भी काफी आम हो गई थी। और जॉन ने केवल सुना ही था कि युआन टोंगटियान की ट्रेडिंग कंपनी काफी ज्यादा रिच थी, लेकिन आज वास्तव में उसने इसे देखा तो वो समझ गया था ये अपनी रेपुटेशन में पूरी खड़ी उठती है। तभी युआन टोंगटियान स्माइल करते हुए कहता है नीचे कुछ ऑक्शन हाउस भी है, अगर लिटिल ब्रदर इंटरेस्टेड है तो आप फ्यूचर में अच्छी चीजें ला सकते हैं, कीमत निश्चित तौर पर नहीं बताई जाएगी लेकिन अच्छी ही मिलेगी। जिसके बाद युआन टोंगटियान स्माइल करते हुए जोयान को एक पीछे के रास्ते में ले जाता है और धीरे से दरवाजे पे हाथ फेरता है और दरवाजा चुपचाप ओपन हो जाता है। दरवाजा के ओपन होने के बाद एक आवाज आती है, बॉस युआन आप यहाँ सात दिनों से हैं, आप मुझे कब कंफर्म आंसर दे सकते हैं? क्या आप वास्तव में मुझे मारने और अपने लिए इस ट्रेजर को रखने के बारे में सोच रहे हैं? और इसके बाद एक आदमी की आवाज आती है जो काफी ज्यादा जल्दबाजी में दिखाई दे रहा होता है। तभी युआन टोंगटियान कहता है, माई टोंगटियांग ट्रेडिंग कंपनी बिजनेस पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करती है, इस तरीके के गंदे काम हम नहीं करते। और इसके बाद वो जोयान को कमरे में इनवाइट करता है और सिर घुमाकर अपने सामने के बंदे की तरफ देखता है और इसके बाद वो कहता है आप और हम दस दिनों के लिए सहमत हुए थे कि आप यहाँ पे दस दिन तक रुकेंगे, तो फिर आप वास्तव में अभी से शिकायत क्यों कर रहे हैं?
दूसरी तरफ जुआन भी काफी क्यूरियस तरीके से इस रूम को देखता है जिसे काफी शानदार तरीके से सजाया गया था और कमरे के अंदर एक काले कपड़े पहने हुए यंग मैन खड़ा हुआ होता है और वो तुरंत ही अपनी भौहें उठाता है और एक काफी फैमिलियर सा थॉट तुरंत उसके दिमाग में आता है, जिसके बाद वो तुरंत कहता है तो क्या तुम मान गए हो इस चीज को लेने के लिए? और ऐसा कहते हुए वो तुरंत ही उठ जाता है और उसकी आंखें साइन होने लगती है और काफी ज्यादा एक्साइटमेंट उसके दिल में होता है जिसे छिपाया भी नहीं जा सकता था। तभी युआन टोंगटियान कहता है एक बिलियन मोनार्क क्रिस्टल कोई छोटी राशि नहीं है, हालांकि अगर वास्तव में तुम्हारे पास कुछ अच्छा है तो मेरी हेवन स्पेस ट्रेडिंग कंपनी वो मोनार्क क्रिस्टल की ज्यादा परवाह नहीं करेगी। जिसके बाद युआन टोंगटियान जॉन की तरफ मुड़ते हुए कहता है लिटिल ब्रदर एक बार देख लो और देखो कि क्या तुम सेटिस्फाइड हो। तभी जॉन ब्लैक पर्सन के बंदे की तरफ ही घूर रहा होता है और वो ब्लैक पर्सन का बंदा जो यान की तरफ देखता है तो इसके बाद तो वो तुरंत ही युआन टोंगटियान को देखता है और काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाता है। जिसके बाद वो अचानक ही कुछ सोचते हुए धीमी आवाज में कहता है जियो जियो यान। तभी जॉन भी हल्के से हंसते हुए कहता है black sand castle in Kang है ना। और यान थोड़ा सा इमोशनल भी फील कर रहा होता है क्योंकि कितने साल हो गए थे उन दोनों को मिले हुए, उसे उम्मीद नहीं थी कि वो एक बार फिर से उसे देख पाएगा। तभी युआन टोंगटियान शौक होते हुए कहता है तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो, और थोड़ा सा एम्बेरस होते हुए हंसता है। जिसके बाद वो एक दिल में ही कोसते हुए कहता है स्टार डोमेन वास्तव में इतना बड़ा है तो ये दोनों लोग इत्तेफाक से तो नहीं मिले होंगे। तभी युआन टियांग टियान को इग्नोर करते हुए जॉन अपने हाथ को बढ़ाता है और कहता है मुझे उस चीज को देखने दो। तभी इनके तुरंत ही थोड़ा सा हार्ड फेस एक्सप्रेशन के साथ कहता है ठीक है। जब ब्लैक सैंड कैंसल में वो जुआन से मिला था तब जुआन की ताकत उसके जैसी स्ट्रॉन्ग नहीं थी, लेकिन अब वास्तव में युआन टोंगटियान उसके पीछे झुकने को रेडी था और उसकी बात मान रहा था, तो वो समझ सकता था कि जॉन स्ट्रॉन्ग हो चुका है। जिसके बाद वो अपने हाथ को फ्लिप करता है तो उसकी स्टोरेज रिंग से उन सभी के सामने नॉर्मल ह्यूमन हैंड के साइज का एक क्रिस्टल दिखाई देता है। साथ ही एक क्रिस्टल हैंड काफी ज्यादा नॉर्मल दिख रहा था, लेकिन जैसे ही ये क्रिस्टल अपेयर हुआ था तो जोयान की स्टोरेज रिंग अचानक से वो कांपने लगी थी और जॉन फील कर सकता था कि उसकी स्टोरेज रिंग लगभग टूटने की कगार पर थी। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है ये क्या है, और इन कैंग के हाथ से क्रिस्टल को ले लेता है। इस टाइम पे जॉन के दिल में उथल पुथल मची हुई होती क्योंकि ये वस्तु वास्तव में स्टार स्काई टैबलेट से जुड़ी हुई एक चीज थी, क्योंकि उन टुकड़ों में ही हल्का सा फ्लक्चुएशन हो रहा होता है और अगर ये ऐसी चीज नहीं होती तो टुकड़े कभी भी नहीं कांपते, जिसका मतलब था कि ये पहले ही काफी ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। तभी ये सुनकर इन कैंग के फेस से तुरंत ही बदल जाते हैं और वो कहता है एक साल पहले मैं कल्टीवेशन करने के लिए बाहर गया था और गलती से मुझे ये स्टार सावरिंग माउंटेन रेंज में मिला, लेकिन मैंने इसे बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लिया था। जिसके बाद वो काफी स्ट्रिक्ट तरीके से कहता है लेकिन कुछ दिन पहले इन जिक्सुआन के सबऑर्डिनेटों में से एक ने इसे देखा और मुझसे फोर्सफुली इसे छीनने के लिए कहा। साथ ही मेरे पास उन लोगों की अच्छा इफेक्ट नहीं है, इसलिए मैं उनके साथ ज्यादा परेशान नहीं हो सकता था। वो आदमी मुझे मारना चाहता था, इसीलिए मुझे ब्लैक सैंड कैसल से भागना पड़ा। तभी जॉन हैरान होते हुए कहता है क्या? इस टाइम पे जॉन हैरान और खुश दोनों होता है। जिसके बाद कहता है आप तो प्रोफाउंड इन कैसल के यंग मास्टर हैं, आप अपने फादर और उनके आदमियों से कैसे भाग सकते हैं। तभी इन कैंग का चेहरा काला हो जाता है और वो कहता है उसका जिक्र मत करो। और इसके बाद वो दांत पीसते हुए कहता है, जिसके बाद वो कहता है वो बास्टर्ड, वो वास्तव में मेरे फादर नहीं है, कोई नहीं जानता उन्हें कितने वर्षों से शैतान ने कब्जे में ले लिया है। उन्होंने तो लगभग पूरे ही प्रोफाउंड इन कैसल को अपने तरीके से बदल दिया है। साथ ही उसने आसपास के काफी सारे क्लेन और किलों के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया है और आसपास के किले जिसे उसने इतने वर्षों में जीता था उन सभी में रहने वाले सभी लोगों को उसने मार दिया है। और ऐसा कहते हुए इन कैंग की आंखें लाल हो जाती हैं। और उस टाइम पे कोल्ड इंप्रेशन वाला ये यंग मैन जिसे बाहरी ताकतों से ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता था, उसने जब ये नरसंहार देखे थे तो उसके भी जो सिचुएशन थी और इमोशंस थे बदल गए थे। और अब जाकर उसे एहसास हुआ था कि उसका वो रवैया कितना ज्यादा क्रूअल था। तभी जियान कहता है इन जिक्सुआन इतना ज्यादा खतरनाक कैसे हो सकता है, हालांकि उसकी अच्छी छाप जियान के दिल में पहले भी नहीं थी। तभी इन कैंग कहता है मुझे नहीं पता, जब से आप लोगों ने प्रोफाउंड इन कैसल को छोड़ा ऐसा लगता है कि वो किसी अदर पर्सन में बदल गया। उसके अलावा उसने कुछ और सबऑर्डिनेट्स को भर्ती किया था जो और भी क्रूअल हो गए हैं। साथ ही मैंने फील किया था कि वो मुझे कई बार मारना चाहता था, बार बार। और ऐसा कहते हुए वो कसकर मुट्ठी बंद करता है और उसके नाखून उसकी हथेली में धंस जाते हैं जिससे खून निकलने लगता है। तो साले नाखून काट लो ना यार, मतलब इतनी सारी पावर है, टेक्निक से साला नाखून नहीं काट सकते तुम लोग। जिसकी वजह से कहता है स्टार साबरिंग माउंटेन रेंज में बहुत सारे पीक पावर हाउसेस है, क्या हम इन जिक्सुआन को वो सब करने देंगे वो जो चाहता है? इस टाइम पे जॉन को इस बात की ज्यादा परवाह नहीं थी कि प्रोफाउंड इन कैसल में क्या हुआ, क्योंकि उसके लिए अभी भी उसे बहुत कुछ करने की जरूरत थी। वो केवल इस टाइम पे अपने हाथ के क्रिस्टल को देख रहा होता है। हालांकि जॉन का दिल अभी भी चाहता था कि वो जाकर देख सके कि वहां पे क्या हो रहा है। और इन कैंग की बात सुनने के बाद जोयन उसकी बात को कंप्लीट सुनने का फैसला करता है और उससे पूछता है। तभी इन कैंग कहता है मुझे नहीं पता उसने किस तरीके का इस्तेमाल किया है, लेकिन पैलेस मास्टर और पावरफुल लोगों ने वास्तव में उसके ऑर्डर्स को फॉलो करना स्टार्ट कर दिया है और कोई भी उसका विरोध नहीं कर रहा। साथ ही इन जिक्सुआन के प्रेजेंट टाइम की पावर सच में काफी ज्यादा खतरनाक है। ये सुनकर तो जॉन के होश उड़ जाते हैं और वो इन कैंग की जलती हुई आंखों को देखता है। तो काफी देर बाद वो तुरंत ही कहता है वो अब कहाँ है, क्या वो अभी भी प्रोफाउंड इन कैसल में है? तभी इन कैंग भी अपना सिर हिलाता है और दूसरी तरफ युआन टोंगटियान तो काफी कंफ्यूज होता है, लेकिन वो उनके बीच के कन्वर्सेशन में जरा सा भी इंटरफेयर नहीं करता और केवल चुपचाप अजीब तरीके से खड़ा होकर उनकी बात को सुन रहा होता है। जिसके बाद जॉन कहता है तुम जाओ और उसे मोनार्क क्रिस्टल दे दो जिसकी उसे जरूरत है, और ये चीज इसे तुम अभी अपने पास रखो, जब मैं वापस आऊंगा तो मैं इसे ले लूंगा। इस टाइम पे जॉन ने फील किया था कि उसका हार्ट काफी ज्यादा स्पीड से धड़क रहा होता है। जिसके बाद John dragon beard pure azure spirit Jensen निकालता है और उसे युआन टोंग टियान को सौंप देता है और बिना कुछ कहे दरवाजे से बाहर चला जाता है। तभी एक आवाज आती है, वैसे मुझे आपको ये बताते हुए दुख हो रहा है कि रियल इन जिक्सुआन पहले ही मर चुका है और वो नकली है। शायद जब आप प्रोफाउंड इन कैसल में लौटेंगे तो आप केवल उनकी लाशें देखेंगे। और ऐसा कहते हुए जॉन दरवाजे की तरफ रुकता है और पीछे युआन टोंग टियान को देखते हुए आगे बढ़ जाता है। तभी युआन टोंग टियान कहता है ओह ठीक है, और तुरंत ही वो ब्लैक बॉक्स को ले लेता है और इसके बाद वो जल्दी से बाहर जाते हुए जोयान को दरवाजे के बाहर छोड़ देता है। दूसरी तरफ इन कैंग जॉन को तब तक देखता है जब तक जोयान उसकी नजरों से गायब नहीं हो गया था। और काफी देर बाद उसके फेस इंप्रेशन अचानक से बदलते हैं जैसे वो अभी अभी सपने से जागा हो। जिसके बाद वो जल्दी से जोयान का पीछा करता है क्योंकि उसे फील हुआ था कि जोयान शायद प्रोफाउंड इन कैसल जा रहा होता है। और वो तुरंत ही खुद से पूछता है कि आखिरकार नकली से उसका क्या मतलब था। ट्रेडिंग कंपनी से जोयान आसमान की तरफ उड़ जाता है और सीधा स्टार साबरिंग माउंटेन रेंज की डायरेक्शन में जाता है। उसकी पूरी बॉडी में स्टारलाइट लिपटी हुई होती है और जॉन का चेहरा उदास होता है और दिल बेचैन। जॉन को लग रहा था कि इन जुक्सान कैसे बदलाव की संभावना सबसे ज्यादा सोल डैमेज हो सकती है और उसकी सिचुएशन बिल्कुल मीनिंग की तरह हो सकती है।
और इसके अलावा जोयान अपने दांत भींचते हुए काफी गुस्से से कहता है क्या ये नाइन डिसाइबलों में से एक हो सकता है। तभी जोयो भी सरप्राइज होता है क्योंकि चोंगमिंग हॉल में उनमें से एक को जो उसने देखा था और उनमें से एक ने कहा था यूमू बैटल डोमेन में है और स्टार डोमेन को छोड़ने से पहले उसने नौवें डिसाइबल को बचाया था, तो उसी को बैटल डोमेन में होना चाहिए। तभी जॉन कहता है हालांकि मुझे नहीं लगता कि वहाँ नाइन्थ डिसाइबल होगा, उनकी डिजायर इतनी छोटी नहीं हो सकती क्योंकि अपनी पावर के साथ वो स्टार माउंटेन सावरिंग रेंज में नहीं रुकेगा, वो तो अपनी पावर के साथ हेवन को भी चैलेंज कर सकता है। साथ ही जोयान और जोयो के कन्वर्सेशन से उन्हें एक चीज तो पता चली थी कि प्रेजेंट टाइम में तीन डिसाइबल तो ठीक थे, लेकिन एक बंदा अभी भी शायद उसकी कोई ना कोई स्ट्रेटजी बन रही होती है और हो सकता है कि वो अटैक करने की स्ट्रेटजी बना रहा हो। तभी जोयो कहता है क्या आप अभी भी सोल डैमेज को याद कर रहे हैं। ये सुनते ही जोयान तुरंत ही अपनी आंखों को सिकोड़ लेता है और सिर हिलाता है। जब जेट फेरी ने earth fire profound crystal beast को मारने के लिए हाथ मिलाया था तब एक सोल डेमन इन जिक्सुआन के साथ दिखाई दिया था और लास्ट में किसी को भी नहीं पता था वो कहाँ भाग गया था। तभी जॉन कहता मुझे लगता है इस मामले का उससे रिलेशन होना चाहिए और इन कैंग ने कहा ये सब हमारे जाने के बाद स्टार्ट हुआ था। तो ये सुनते हुए जोयान भी तुरंत ही सीरियस होते हुए कहता है अगर इस बार ये वही है तो हम उसे भागने नहीं दे सकते। और इसी के साथ अब ये एपिसोड भी मैं यहीं पे एंड करता हूँ क्योंकि हमें नहीं पता कि इन्हें भागने में कितना टाइम लगेगा और पहुंचने में, बट इसे हम नेक्स्ट एपिसोड में कंप्लीट करके देख ही लेंगे। ओके, तो bye bye family, good night.